अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है Yasir Irfan Qazi और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। दोस्तों, मैं इस नई वीडियो सीरीज़ में आपको typing सिखाने जा रहा हूं। अगर आप लोग typing सीखने में इंटरेस्टेड हैं और आप typing सीखना चाहते हैं और आप ये चाहते हैं कि आप किसी कॉलेज या इंस्टीट्यूट में तीन से छः महीने, नॉर्मली जितने भी कॉलेज और इंस्टीट्यूट हैं वो तीन से छः महीने का टाइम typing सिखाने के लिए लेते हैं। अगर आप लोगों के पास टाइम की कमी है, आप इतना ज़्यादा टाइम नहीं दे सकते, घर में रह के आप typing सीखना चाहते हैं, या जो मेरी फ़ीमेल स्टूडेंट्स हैं या जो मेरे फ़ीमेल व्यूअर्स हैं वो ये चाहती हैं, उनके लिए घर से निकलना इशू है, तो ये कोर्स, ये वीडियो आपके लिए है। दोस्तों, हम ये typing सीरीज़ एक मुकम्मल typing सीरीज़ के तौर पे शुरू करने जा रहे हैं, जिसमें हम सबसे पहले आपको सिर्फ दस लेक्चर के अंदर आपको मुकम्मल typing सिखाऊंगा, आपको कीबोर्ड की ए टू ज़ी हर की के बारे में नॉलेज दूंगा। उसके बाद हम सेकंड, थर्ड, फोर्थ सीरीज़ में बारी बारी अपनी स्पीड के ऊपर काम करेंगे। सेकंड सीरीज़ हमारी इसके बाद थर्टी फाइव, फिर फिफ्टी, फिर सिक्सटी फाइव, फिर एट्टी, फिर नाइन्टी, हंड्रेड, हंड्रेड वर्ड पर मिनट तक हम इंशाल्लाह इसकी स्पीड लेके जाएंगे। इसके लिए आपको सिर्फ और सिर्फ मेरा इतना साथ देना है कि जितनी प्रैक्टिस मैं आपसे कहूँ डेली बेसिस पे, जितनी जितने घंटे मैं आपसे डेली बेसिस पे मांगूं प्रैक्टिस के लिए, आपने सिर्फ वो प्रैक्टिस करनी है, क्योंकि practice makes a man perfect. जितनी ज़्यादा प्रैक्टिस और जितनी ज़्यादा मेहनत आप करेंगे, आप इत-, उतनी ही जल्दी typing सीख पाएंगे और उतनी ही चीज़ें आपको समझ में आएंगी। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बताता चलूं, अगर आप ये वीडियो अपनी मोबाइल स्क्रीन पर देख रहे हैं तो बराए मेहरबानी अपने स्क्रीन का फुल स्क्रीन मोड ऑन कर लें, ताकि आपको ये तमाम कीबोर्ड का पोर्शन और इसकी हर की जो है वो क्लियर वर्ड्स में नज़र आए। बेसिकली मैं typing के लिए गेमिंग कीबोर्ड का इसीलिए यूज़ कर रहा हूँ, आरजीबी कीबोर्ड का, ताकि आपको हर की बिल्कुल क्लियर वर्ड नज़र आए। और नॉर्मली आजकल चूँकि हर स्टूडेंट के पास ज़्यादातर आरजीबी या गेमिंग कीबोर्ड ही हैं, तो इनके ऊपर बहुत सारी कीज़ डिफरेंट होती हैं रेगुलर कीबोर्ड से। तो वो बहुत सारे हमारे स्टूडेंट्स पूछते हैं कि सर इस कीज़, इन की का क्या मकसद है, इस की का क्या मतलब है। तो इसलिए मैंने आपको ये typing कोर्स में गेमिंग कीबोर्ड के ऊपर ही, आरजीबी कीबोर्ड के ऊपर ही typing सिखाने का फैसला किया है, ताकि आपको जितनी भी रेगुलर कीबोर्ड से जितनी एक्स्ट्रा कीज़ इसके ऊपर होती हैं उन सब के बारे में भी नॉलेज मिल सके। इसके साथ साथ आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं कि आपको कीबोर्ड का एक स्पेसिफिक हिस्सा नज़र आ रहा है, आपको ना तो न्यूमेरिक पोर्शन नज़र आ रहा है जिसको हम नम पैड बोलते हैं, और ना ही आपको साइड कीज़ नज़र आ रही हैं जिनको एक्स्ट्रा कीज़ बोला जाता है। तो उसके बारे में आपने परेशान नहीं होना। अभी जिस लेक्चर में जिन कीज़ का काम होगा आपको सिर्फ वही कीज़ नज़र आया करेंगी, ताकि आप ज़्यादा कंफ्यूज ना हो। हम स्टेप बाय स्टेप इस कोर्स को इंशाल्लाह लेके चलेंगे और सिर्फ और सिर्फ 10 लेक्चर के अंदर आप इंशाल्लाह typing के मास्टर हो जाएंगे। जो नॉर्मली इंस्टीट्यूट आपको 3 से 6 महीने में कोर्स करवा रहे हैं, वो मैं इंशाल्लाह इंशाल्लाह आपको 10 लेक्चर्स में कवर करवाने की कोशिश करूँगा। मेरी कोशिश को कामयाबी में आपकी मेहनत बदल सकती है। तो आपने प्रैक्टिस जितने घंटे मैंने आपको डेली बेसिस पे कहना है उतने ही घंटे आपने प्रैक्टिस करनी है। तो आइए typing कोर्स शुरू करने से पहले, आज की क्लास शुरू करने से पहले मैं आपको थोड़ा सा कीबोर्ड का ओवरव्यू दे दूं। सबसे पहले जो दरमियान में आपको ये रो नज़र आ रही है, इसको बोलते हैं होम रो। ये ए एस डी एफ और सेमी कॉलम एल के जे, ये रो को होम रो बोला जाता है। उसकी वजह यह है कि जब भी हम typing नहीं कर रहे होते, हमारे हाथ रेस्टिंग पोजीशन पे होते हैं, जैसे कि अभी आपको स्क्रीन पे नज़र आ रहे हैं, इसको रेस्टिंग पोजीशन बोला जाता है। तो हमारे हाथ इस रो के ऊपर होते हैं, इसलिए इसको होम रो बोला जाता है। आप इसकी मिसाल सिंपल ऐसे ले लें कि जब भी हम यहाँ से किसी और की को प्रेस करना चाहेंगे तो हम वो की को प्रेस करके ट्रैवल करके वापस हाथ इस यहीं पे ला के रोकेंगे। जैसे एफ वन प्रेस किया वापस आ गए, एफ नाइन प्रेस किया वापस आ गए, इसलिए इसको होम रो बोला जाता है। होम रो के ऊपर की जो रो है वो क्यू डब्ल्यू ई से जो स्टार्ट हो रही है, इस रो को टॉप रो बोला जाता है। और होम रो के जो नीचे की रो है जो जेड एक्स सी से स्टार्ट हो रही है, इसको बॉटम रो बोला जाता है। उसके नीचे स्पेस बार, ये दोनों साइडों पे कंट्रोल, ये दोनों साइडों पे आल्ट, दोनों शिफ्ट, ये enter, back space, forward, back slash. ये ऊपर सबसे ऊपर आप देखें आपको नंबर्स लिखे नज़र आ रहे हैं 1 2 3 4 5, इसको नंबर रो बोला जाता है। कीबोर्ड के एक साइड के ऊपर नंबर पैड होता है, ये नंबर रो है। नंबर पैड के बारे में भी हम आने वाले लेक्चर्स में बात करेंगे जब हम उस पर जाएंगे। अभी के लिए ये नंबर रो है और इसके ऊपर आपको एस्केप का बटन मिलता है, F one, F two, F three, इन सारी कीज़ को एफ वन से लेके एफ ट्वेल्व का, एफ वन से लेके एफ ट्वेल्व तक की सारी कीज़ को फंक्शन कीज़ बोला जाता है। तो ये दोस्तों कंट्रोल, आल्ट, शिफ्ट, ये सारे कीज़ क्या काम करती हैं, कैसे काम करती हैं, ये हम सब इस पहले लेक्चर में जो हमारा डे वन का लेक्चर है, डे वन के लेक्चर में हम सारी चीज़ें देखेंगे वन बाई वन। तो दोस्तों ये था सारे कीबोर्ड का एक थोड़ा सा ओवरव्यू। आपने परेशान नहीं होना, हम आने वाले जितने लेक्चर्स होंगे वन बाई वन जैसे जैसे हम अपना लेसन आगे बढ़ाते जाएंगे वैसे वैसे हम सारी कीज़ के बारे में डिस्कस करेंगे। मैं इंशाल्लाह कोशिश करूंगा जो इसकी नंबर रो है इसके ऊपर एक अलहदा से सीरीज़ बना दूं, जो इसके सिंबल वाले साइन हैं इनके ऊपर एक अलहदा से छोटा सा आपको कोर्स बता दूं। इसके अलावा जैसा कि मैं आपको पहले बता चुका हूं कि इसके अलावा हमारा ये जैसे ही टेन डेज़ का टेन लेक्चर्स में कोर्स कंप्लीट होगा, आपकी मेहनत डिसाइड करेगी कि ये टेन लेक्चर्स को आप दस दिन लगा के कवर करते हैं या फिर आप इन टेन लेक्चर्स को एक वीक में कवर कर लेते हैं। मैं आपको इंशाल्लाह दस दिन में typing की मुकम्मल कोर्स करवा दूंगा। वो कोर्स जो नॉर्मल इंस्टीट्यूट में तीन से पाँच माह के टाइम पे होता है और उसके लिए भारी भारी फ़ीसें पे करनी पड़ती हैं, वही कोर्स हम यहाँ पे फ्री सीखेंगे, ईच एंड एवरी डिटेल के साथ, थ्योरी के साथ, प्रैक्टिकल के साथ। और उसके बाद आने वाले लेक्चर्स जो होंगे, इन दस लेक्चर्स के बाद जो आने वाली सीरीज़ होंगी उन उनका फोकस होगा typing speed के ऊपर। तो चलिए वीडियो ज़्यादा लंबी ना करते हुए आज का लेसन स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों आज हम बात करेंगे होम रो से रिलेटेड कि आज हम होम रो कैसे प्रैक्टिस करते हैं, होम रो पे काम कैसे शुरू करेंगे। पहले दिन का लेक्चर होम रो से रिलेटेड होगा, तो इसके ऊपर आपने कैसे प्रैक्टिस करनी है, फिंगर्स को कैसे प्लेस करना है और कितने घंटे प्रैक्टिस करनी है, तो आज हम ये सीखेंगे। तो दोस्तों सबसे पहले हम बात करें कि आपके हाथ में दस उंगलियां होती हैं, लेकिन क्या आप ये इंटरेस्टिंग फैक्ट जानते हैं कि कीबोर्ड इस्तेमाल करते वक्त, typing करते वक्त, स्पेशली typing करते वक्त आपकी दस में से नौ उंगलियां यूज़ होती हैं। वो कैसे यूज़ होती हैं कि जब हम टाइप कर रहे होते हैं A S D F semi colon L K J, तो हम ए एस डी एफ के बाद स्पेस प्रेस करते हैं। और दोस्तों राइट हैंडेड हैं तो आप राइट साइड का अंगूठा यूज़ करेंगे और अगर आप लेफ़्ट हैंडेड हैं तो आप लेफ़्ट साइड का अंगूठा यूज़ करेंगे। इन बोथ केस के दोनों में से सिर्फ एक अंगूठा यूज़ होगा स्पेस बार को प्रेस करने के लिए। तो जब दोनों में से एक अंगूठा प्रेस होगा तो फिर इसका मतलब है कि इसमें नौ उंगलियां यूज़ होंगी। तो दोस्तों हमने ये देख लिया कि typing में हमारी नौ उंगलियां यूज़ होनी हैं। तो मैंने होम रो जो कि आज का लेसन होगा, जिन कीज़ के ऊपर आज का लेसन होगा, मैंने उनके कलर्स चेंज कर लिए हैं ताकि आपको आसानी से समझ आ जाए। ठीक है, तो नौ उंगलियों का यूज़ हम देखेंगे कैसे करेंगे। ए एस डी एफ, मैं चूँकि राइट ही हूँ तो मैं राइट साइड से स्पेस दबाऊंगा, सेमी कॉलम एल के जे, space, A S D F space semicolon L K J space, A S D F space semicolon L K J space, A S D F space semicolon L K J. तो दोस्तों आज का ये लेसन है। इस लेसन में आपको एक छोटी सी टिप देता चलूं कि जैसे ही ये पहला सेट ख़त्म हो ए एस डी एफ का, आपने फ़ौरन स्पेस दबा देनी है। आपका ये जो कीज़ और स्पेस बार का जो बीच का टाइम है ये डिसाइड करता है, ये जितना तेज़ होगा आपकी typing speed उतनी तेज़ होगी। A S D F space semicolon L K J space, A S D F space semicolon L K J. तो दोस्तों जैसे कि आपने देखा, ये पिंकी फिंगर से आपकी प्रैक्टिस ट्रैवल होके यहाँ पे आएगी, यहाँ से भी पिंकी फिंगर से स्टार्ट होके स्पेस पे आएगी। A S D F semicolon A S D F space semicolon L K J space, A S D F space semicolon L K J space. I hope आपको कीज़ बिल्कुल वाज़ेह नज़र आ रही होंगी, मेरे हाथों की मूवमेंट बिल्कुल क्लियर नज़र आ रही होगी। अगर आपको इस वीडियो में विजिबिलिटी का या साउंड का कोई इशू हो तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। तो दोस्तों हम आज के लेसन को एक दफ़ा फिर स्लोअर वर्जन में देखते हैं। मैं आपको बिल्कुल आसान और बिल्कुल स्लो तरीके से दोबारा से समझाता हूँ। ये आपकी फिंगर की प्लेसमेंट है जो कि आपकी डिफरेंट कलर की लाइट्स मैंने कीबोर्ड पे इसीलिए की हैं ताकि आपके माइंड में ये इमेज बैठ जाए कि हम हमारी कीज़ की प्लेसमेंट कहाँ पे होनी है। दोस्तों जब भी हम टाइपिंग इवन मुकम्मल सीख भी लेंगे तो जब आपका हाथ टाइपिंग नहीं कर रहा होगा तो यही वो होम रो की प्लेस है जहाँ पे आपकी उंगलियाँ आएंगी। और दोस्तों आपने एक चीज़ ये नोट करनी है, आज से पहले शायद इस बारे में आपको ना पता हो, मैं आपको बताता चलूँ कि ये जो जे और एफ़ के बटन्स हैं इनके ऊपर आपने नोट किया हो कभी, कीबोर्ड हो, कोई सा भी कीबोर्ड हो, लैपटॉप का, पीसी का, गेमिंग, सब सिंपल कोई सा भी कीबोर्ड हो, तो एफ़ और जे की के ऊपर थोड़े से बम्पर बने होते हैं, थोड़ी सी चीज़ जो ये कीज़ थोड़ी सी यहाँ से थोड़ी सी बम्पर बने होते हैं। वो बम्पर इसीलिए बनाए जाते हैं कि जब भी आप कीबोर्ड को देखे बगैर टाइप कर रहे हैं तो आपका हाथ जब भी वापस होम रो पे आए तो आपको आपकी फिंगर्स के टच करने से पता चल जाए कि मैं एग्जैक्ट जो मेरी रेस्टिंग पोजीशन है हाथ की, मैं बिल्कुल उसी पोजीशन पे आके रुक गया हूँ। और मेरी दोनों इंडेक्स फिंगर के नीचे बम्पर हैं, यानी कि जे और एफ़ कीज़ हैं। आपने एक तो ये याद रखना है कि इन इंडेक्स फिंगर को बम्पर के ऊपर रखना है। जब आप, ये बहुत बड़ी टिप है गाइस, बहुत बड़ी टिप है, जब आपको इंडेक्स फिंगर्स के ज़रिए बम्पर कीज़ के बम्पर के ऊपर रखने का पता चल जाएगा तो ऑटोमेटिकली कभी भी आपका हाथ कहीं और जाके नहीं रुकेगा।
आप हमेशा अपनी एग्जैक्ट होम रो पे रेस्टिंग पोजीशन पे ही आके रुकेंगे। इस लेसन को हम मज़ीद एक स्लो वर्जन में देखते हैं। ये बम्पर की मैंने आपको टिप दे दी। सेकंड टिप आपके लिए ये है कि आपने इस सीक्वेंस को याद रखना है, वन टू थ्री फोर और स्पेस बार फाइव, फिर वन टू थ्री फोर और फिर स्पेस बार फाइव। जैसे कि मैंने आपको पहले बताया था, A S D F one two three four space bar, चूंकि मैं राइट ही हूँ तो राइट साइड का थंब यूज़ होगा और मेरा लेफ्ट साइड का थंब कुछ भी किसी भी की को प्रेस नहीं करेगा। A S D F space semicolon L K J space, A S D F space semicolon L K J space. ठीक हो गया। ये लेसन आज आपने कम से कम कम से कम दो घंटे सुबह, दो घंटे शाम प्रैक्टिस करना है। बीच में अगर आप पाँच दस मिनट की ब्रेक लेना चाहें तो वो ले लें। आपने अपना टारगेट रखना है कि कम से कम इस लेसन से आपने माइक्रोसॉफ्ट वर्ड के दस पेजेस लिखने हैं। A S D F space semicolon L K J space, A S D F space semicolon L K J space. ये आपने लिखने हैं आज कम से कम आठ से दस सफ़े और कम से कम आपने पूरे दिन में दो से चार घंटे प्रैक्टिस करनी है। और शुरू शुरू में मैं आपको एक छोटी सी चीज़ गाइड करता चलूँ कि शुरू शुरू में ये जो दो फिंगर हैं, आपकी पिंकी फिंगर और ये pink very next to pinky finger, ये जो दो फिंगर्स हैं ये इतने अच्छे से काम नहीं करेंगी, क्योंकि हम बहुत सारे दिन में माइक्रो जो ऑब्जेक्ट काम कर रहे होते हैं उनमें हमारी ये बेसिकली इन तीन उंगलियों का यूज़ हो रहा होता है। तो इन उंगलियों में उतनी ज़्यादा पावर नहीं होती काम ना करने की वजह से, कम करने की वजह से, या किसी एक्टिविटी में इनकी इन फिंगर्स का क्योंकि कम यूज़ होता है, तो इसलिए आपने परेशान नहीं होना कि कभी-कभी आपको ऐसे लगेगा कि मैं दबाना तो डी चाह रहा हूँ लेकिन दबाया एस जा रहा है, या दबाना एस चाह रहा हूँ तो दबाया डी जा रहा है। दो से चार घंटे की प्रैक्टिस मैंने आपको इसलिए बताई है कि आपकी फिंगर्स की भी उसी हिसाब से एक्सरसाइज हो जाएगी, और जब एक्सरसाइज हो जाएगी तो इनमें भी उसी तरह पावर आ जाएगी जैसे कि बाकी फिंगर्स में होती है। तो इन चीज़ों से आपने छोटी-छोटी चीज़ों से परेशान नहीं होना, मेहनत जारी रखनी है। हमने इंशाल्लाह इंशाल्लाह हमने ज़रूर दस दिन में ये कोर्स कवर कर लेना है। आप, मुझे पता है आप एक वीक में भी ये कवर कर लोगे। अगर आपको वीडियो समझ नहीं आता आप इसको बार-बार देखें, जो चीज़ आपको समझ नहीं आती आप जब मर्ज़ी मेरे कमेंट बॉक्स में आप कमेंट कर सकते हैं। किसी भी चीज़ के बारे में पूछना हो आपको फ़ौरन प्रॉम्प्ट रिप्लाई आएगा। तो आज का लेसन ये है A S D F space semicolon L K J space, A S D F space semicolon L K J space, A S D F space semicolon L K J space.
तो दोस्तों आज का लेक्चर कीज़ से रिलेटेड इतना ही था। तो दोस्तों आज के सबक को हम एक दफ़ा फिर से थोड़ा सा ओवरव्यू कर लेते हैं। ये हमने सबसे पहले देखी, इसका नाम home row, upper row, bottom row, दो शिफ्ट, दो कंट्रोल, दो आल्ट, टिल्डे की, स्केप, फंक्शन की, नंबर रो। ठीक हो गया। आज का lesson A S D F space semi colon L K J space. Number one tip आपको मैंने बताई कि जैसे ही A S D F press करें, एफ के बाद फ़ौरन आपने स्पेस प्रेस करनी है। ये चीज़ आपको आने वाले टाइम में typing speed अपनी तेज़ करने में इतनी ज़्यादा हेल्प करेगी कि आप सोच भी नहीं सकते। और दूसरी टिप मैंने आपको क्या दी, जे और एफ के ऊपर बम्पर्स बने हुए हैं, अपनी उंगलियों को इस चीज़ का आदी बनाएं कि जब भी आप typing करके पूरे कीबोर्ड पे ट्रैवल करके वापस रेस्टिंग पोजीशन में आएँ तो आपकी उंगलियों में इंडेक्स फिंगर के नीचे जे और एफ के बम्पर होने चाहिए, तो आपको कभी भी typing करने में प्रॉब्लम नहीं आएगी। आप मेरे पे भरोसा रखें, हम ज़रूर दस दिन में typing कवर कर लेंगे। आपको किसी इंस्टीट्यूट पे जाने की ज़रूरत नहीं है, घर बैठ के फ्री ऑफ कॉस्ट आप अपने मोबाइल स्क्रीन पे सिर्फ दस लेक्चर्स में मैं आपको typing कवर करवा दूंगा। उसके बाद स्पीड की बारी आएगी, वो भी आने वाले दिनों में उनके ऊपर भी सीरीज़ बनेगी, उनके ऊपर भी वीडियोस बनेंगे। और मुकम्मल कीबोर्ड का आपको ए टू ज़ी मैं मास्टर बना दूंगा, आपने मेरे पे भरोसा रखना है। सेकंड बात यह है कि हर वीडियो सीरीज़ के एंड पे आपने, इसीलिए मैंने आपको कहा है कि वीडियो आपने शुरू से एंड तक देखनी है, बिल्कुल भी कहीं भी किसी भी जगह पे स्किप नहीं करनी, नहीं तो आपको समझ नहीं आती। अगर किसी चीज़ की कन्फ्यूजन है, वीडियो को बार बार देखें, फिर भी समझ नहीं आती तो मैं आपको अपने कमेंट्स बॉक्स में कमेंट करने के लिए, पूछने के लिए कहूँगा, क्योंकि मैं हर कमेंट का रिप्लाई करता हूँ पर्सनली ख़ुद से। तो इसलिए आपने बिला झिझक कमेंट करके कोई भी आपकी प्रॉब्लम होगी तो वो मुझे बता देनी, ठीक है। और आज का लेसन भी हमने देख लिया, इसका हमने दो से चार घंटे ओवरव्यू भी ले लिया, दो से चार घंटे हमने इसका प्रैक्टिस भी करनी है। और ये आज का डे वन का लेक्चर यहीं पे ख़त्म होता है। और वीडियो को, हर वीडियो को एंड करने से पहले मैं आपको डेली बेसिस पे एक टिप दिया करूँगा। तो दोस्तों सबसे पहले जैसे दो Tips हमने देखी कि एफ़ की के बाद फ़ौरन स्पेस प्रेस करनी है और जे और एफ़ के बम्पर्स को, उंगलियों को उसका आदी बनाना है। तो एक टिप मैं आपको ये ज़रूर दूंगा कि आपने इसके लिए, आपने इस चीज़ के लिए अगर आप कीबोर्ड का मास्टर बनना चाहते हैं तो आपने कीबोर्ड शॉर्टकट कीज़ लाजमी याद करनी।
कीबोर्ड शॉर्टकट कीज़ के ऊपर मैंने एक पूरी की पूरी सीरीज़ बनाई है जिसमें माइक्रोसॉफ्ट वर्ड, एक्सेल, पावर पॉइंट और कीबोर्ड के हंड्रेड प्लस शॉर्टकट्स आपको मिलेंगे इसी चैनल के ऊपर। ये जो कीबोर्ड शॉर्टकट्स होते हैं ये आपकी typing speed को 200% इंक्रीज़ करते हैं। लोग इनको सीरियसली नहीं लेते, लेकिन इस चीज़ से आपको 200% स्पीड गेन मिलता है। तो कीबोर्ड शॉर्टकट्स आपने लाजमी याद रखने हैं। मैं आपको एक वीडियो में, किसी एक स्पेसिफिक वीडियो में सेपरेटली बता दूंगा कि typing के लिए वैसे तो आपको हर शॉर्टकट की का वीडियो मेरे चैनल पे मिल जाएगा, लेकिन मैं एक स्पेशल डेडिकेटेड वीडियो भी बना दूंगा जिसमें मैं आपको वो 10 से 15 शॉर्टकट कीज़ ऐसी बताऊंगा जो typing में आपको इन एनी केस आने ही आने चाहिए। तो उस पर भी हम वीडियो बनाएंगे। आपने मुझे कमेंट बॉक्स में बताना है कि आपने उस पर वीडियो आपको देखना है या नहीं देखना। आज के लिए दोस्तों इतना ही। अभी के लिए me Yasir Irfan Qazi signing off. Take care of yourself और ये अपनी लाइफ का मोटिव बना लें कि हमने 10 लेक्चर्स के अंदर typing सीखनी है। अगर वीडियो पसंद आए इसको लाइक, शेयर और सब्सक्राइब चैनल को ज़रूर कीजिएगा। आई होप कि आज के वीडियो ने आपकी नॉलेज में वैल्यू एडिशन की होगी। Thank you so much.